Gurukulprep daily headlines में आपका स्वागत है। दो नवंबर के मुख्य समाचार। Sumathi Dharmawardena बने आईसीसी की Anti-Corruption Unit के नए अध्यक्ष, सर रॉनी फ्लानगन का स्थान लिया। AIFF ने Seoul में grassroots football विकास के लिए AFC अध्यक्ष का सिल्वर पुरस्कार जीता। असम के युवा कवि Prosenjit Nath ने पहला काव्य संग्रह Yeast of Eden प्रकाशित किया। तूफान Kong-rey ने ताइवान में तबाही मचाई, दो सौ किमी घंटा की रफ्तार से आई आंधी। कनाक की पहियों की प्रतिकृतियां Rashtrapati Bhavan में स्थापित, भारत की सांस्कृतिक धरोहर का उत्सव। प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद के अध्यक्ष अर्थशास्त्री बिबेक देबरॉय का उनहत्तर वर्ष की आयु में निधन। लाहौर एक बार फिर घोषित हुआ विश्व का सबसे प्रदूषित शहर, AQI सात सौ आठ तक पहुंचा। Greenpeace report, दिल्ली की बसों में रात के समय सतहत्तर प्रतिशत महिलाएं असुरक्षित महसूस करती हैं। अयोध्या में दीपोत्सव पर पच्चीस लाख दियों और सामूहिक आरती के लिए गिनीज रिकॉर्ड स्थापित। भारत का पहला स्वदेशी सी दो सौ पचानवे सैन्य विमान सितंबर दो हज़ार छब्बीस तक तैयार होगा।
आज के Gurukulprep हेडलाइंस के लिए बस इतना ही। सुनने और अपडेट रहने के लिए धन्यवाद। याद रखें, ज्ञान सफलता की कुंजी है और हम आपको नवीनतम घटनाओं से अपडेट रखने के लिए यहाँ हैं। आप Gurukulprep dot com पर हर श्रेणी के टेस्ट प्रिपरेशन सकते हैं या प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। आप गुरुकुल प्रेप अपडेट्स ऐप भी प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। कल फिर हमारे साथ जुड़े महत्वपूर्ण समाचारों के लिए। तब तक जिज्ञासु बने रहें, प्रेरित रहें और सीखते रहें। आपका दिन शुभ हो।